दोस्तों, याद है आपको वो दिन जब कुछ दबंगों द्वारा बूथ कैप्चरिंग होती थी, हमारे भोले भाले मतदाताओं को रिश्वत देकर के डराया जाता था, चुनाव के दौरान जो है शराब का वितरण होता था, चुनाव प्रचार के लिए सरकारी तंत्र का उपयोग किया जाता था और धार्मिक जातिगत ऐसे मुद्दे जो चुनाव को पूरी तरीके से बदल देते थे। आपने नारा सुना होगा, तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार। इस तरीके के सांप्रदायिक और धार्मिक और जातिगत बातें की जाती थी। और ये बात कब की है दोस्तों? नब्बे के दशक में जब चुनाव हुआ करते थे तो उस समय बड़ी समस्याएँ हुआ करती थी। हमारे टीएन शेषन याद होंगे, जिन्होंने इन सभी जो अवैध गतिविधियाँ थीं उन पर रोक लगाई, जो सरकारी तंत्र के दुरुपयोग पर रोक लगाई, चाहे रिश्वतखोरी हो, घूसखोरी हो, चुनाव में जो एक पवित्रता होती है उस पर सभी के लिए वोटर आईडी कार्ड बनवाया। तो दोस्तों नमस्कार, मैं इस वीडियो में बात करूँगा, अभी एक रिजल्ट आया है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है, जिसमें यह कहा गया है कि भारतीय जो चुनाव आयुक्त हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त, उनके नियुक्ति में किनका किनका योगदान होगा। तो उनकी नियुक्ति का कोई स्पेशल प्रोविजन नहीं था पहले, उसमें लीडर ऑफ ऑपोजिशन को शामिल कर दिया गया है, सीजीआई को शामिल कर दिया गया है और प्राइम मिनिस्टर को। तो ये एक बहुत बड़ा लैंडमार्क डिसीजन है और इस डिसीजन को लेकर के इस वीडियो में मैं डिटेल बात करूँगा। नमस्कार दोस्तों, मैं dhananjay_singh आप सभी का स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे कि क्या है मुद्दा, कैसे, किस केस पर ये वाद विवाद हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने एक लैंडमार्क डिसीजन दिया है जो कि भारतीय राजनीति में, भारतीय जो संविधान में एक परिवर्तन के रूप में देखा जाता है। दोस्तों, टीएन शेषन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जिनके बारे में किसी ने कहा है कि ऐसे जो मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं वह कभी-कभी हो पाते हैं, पैदा हो पाते हैं। उन्होंने आदर्श आचार संहिता को लागू करवाया, चुनाव पर खर्च की सख्ती लाई और आप देखेंगे विभिन्न माध्यमों से उन्होंने क्या किया, चुनाव में जो चुनाव की पवित्रता है, लोकतंत्र की पवित्रता है, उसको स्थापित करने का प्रयास किया। दोस्तों, जस्टिस के एम जोसेफ, अजय रस्तोगी, अनिरुद्ध बोस, ऋषि हरिकेश राय और सीटी रविकुमार की एक संविधान पीठ ने अनूप बर्नवाल बनाम भारत संघ की याचिका को एक बैच, एक बैच में फैसला दिया, जिसमें एक लैंडमार्क डिसीजन आया कि मुख्य चुनाव आयुक्त की जो नियुक्ति होगी वो प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की जाएगी। सर्वोच्च न्यायालय ने एक ऐतिहासिक आदेश में यह सुनाया कि यह राजनीतिक हस्तक्षेप से बचाना मेन उद्देश्य है इसका, और साथ ही उस फैसले को सुनाते हुए उन्होंने कहा कि सरकार को इससे बाहर कर दिया जाता है, विशेषकर जो है न्यायालय को। अदालत ने कहा है कि आदेश जो है संसद द्वारा जब तक कानून इस पर नहीं बनाया दिया जाता तब तक जो है ये आदेश लागू रहेगा। मुख्य चुनाव आयुक्त और देश भर में चुनाव की देखरेख करने वाले दो चुनाव आयुक्त जो होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक पैनल की सलाह पर की जाएगी, जिसमें विपक्ष का नेता होगा। न्यायपालिका की इस प्रक्रिया में अपनी राय होगी। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अगर लोकसभा में विपक्ष का कोई नेता नहीं है तो सबसे बड़ी जो विपक्षी पार्टी होगी वो पैनल में शामिल होगी। दोस्तों, ये निर्वाचन आयोग जो है ये कंट्रोवर्सी से लगातार बना रहा है। हमारा देश जो है दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और सबसे समृद्ध लोकतंत्र में से एक माना जाता है, लेकिन मुख्य चुनाव आयुक्त या चुनाव आयोग पर बहुत सारे इल्जाम भी लगे हैं। कभी-कभी उनको क्या कहा जाता है कि वो बायस्ड हैं, जो रूलिंग पार्टी होती है उसके लिए ये बायस्ड होते हैं और उनकी बहुत सारे एलिगेशंस ऐसे लगाए जाते हैं कि चुनाव के दौरान जो है रूलिंग पार्टी को ये चुनाव आयोग जो है वो सपोर्ट करता है। ईवीएम, ईवीएम तेरा नाम धोखा रख दूं, ईवीएम की भी बात आती है। ईवीएम टेम्परिंग पे बड़ी बड़े सवाल उठाए जाते हैं कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसकी सिक्योरिटी को लेकर के, उसमें छेड़छाड़ को लेकर के बहुत सारे विवाद होते हैं। आप देखते हैं कि जब भी विपक्ष हारता है तो उसका रोना रहता है, लेकिन हालांकि ये रोना शुरू किया था कब, जब 2009 के चुनाव में बीजेपी के लोगों ने रोना शुरू किया था, लेकिन जब से ये सत्ता में आए हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर के कोई बात नहीं की जाती है। तो ये भी बड़ा विवादित मुद्दा रहा है इसको लेकर के। अब इलेक्शन रिलेटेड वायलेंस भी एक बड़ी समस्या है। तीसरी सबसे बड़ी समस्या है कि बहुत सारे जगहों पर जो है अभी क्या होता है कि दंगे बवाल हो जाते हैं। अभी तो उसकी संख्या इलेक्शन कमीशन ने कम कर दी है, लेकिन ये आरोप लगते रहे हैं कि चुनाव के समय जो है जो भी सत्ता में पार्टी होती है उसको सहयोग के लिए हिंसा आदि का भी सहयोग लिया जाता है। जो पैसे का दुरुपयोग होता है, मनी रिसोर्सेज होते हैं सरकार की, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो सत्ता में होती हैं वो मिसयूज करती हैं। ये सारे आरोप आक्षेप जो है electioncommissionofindia पर लगाए जाते हैं। लगातार विभिन्न समाचार पत्रों में आपने देखा होगा, विभिन्न पार्टी जो विपक्षी पार्टियों ने देखा होगा। अपारदर्शिता की एक समस्या आती है जो ट्रांसपेरेंसी को लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी बोला जाता है। इसमें क्रिटिसाइज किया जाता है इलेक्शन कमीशन को कि ये डिले करता है, लेट जो है चुनाव की डेट अनाउंस करता है। और सोशल मीडिया पर भी आप देख रहे हैं आए दिन चुनाव आयोग की जो है आलोचना होती रहती है। ये आलोचना क्यों होती है, कैसे होती है, क्या है इनका पूरा प्रोसीजर, कैसे जो है चुनाव आयुक्त को नियुक्त, नियुक्त किया जाता है, चुनाव आयुक्त के साथ जो है दो और आयुक्त होते हैं उनको कैसे नियुक्त किया जाता है, इस पर हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। तो दोस्तों ये सारे आरोप होते हैं कि चुनाव के जो है ना डेट अनाउंसमेंट में भी बहुत सारे आक्षेप लगते हैं, बहुत सारा डिले का कि अनाउंसिंग इलेक्शन जो है बहुत लेट जो है घोषित करते हैं, तो जो विपक्षी पार्टियाँ हैं या जो छोटी पार्टियाँ हैं वो जो है उसको उसके लिए समय नहीं मिल पाता है। बहुत सारे एसेसिबिलिटी इश्यूज हैं जो क्रिटिसाइज किए जाते हैं कि कहीं ना कहीं चुनाव आयोग जो है, मुख्य चुनाव आयोग जो है वो क्या करता है, सही जो भी सत्ताधारी पार्टी होती है उसको सहयोग करता है और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जो कि सबसे बड़ा एक है कि राजनीतिक रूप से कहीं ना कहीं वो प्रभावित होता है, क्योंकि उसकी नियुक्ति में सबसे बड़ा योगदान जो होता है प्रधानमंत्री का और सत्ता दल का ही होता है। तो इन सभी मुद्दों को लेकर के चुनाव आयोग को सुधार करने के लिए, चुनाव आयोग को फ्री एंड फेयर करने के लिए हमारे न्यायपालिका ने कुछ डिसीजन, जो डिसीजन दिया है लैंडमार्क डिसीजन, उसमें केवल यही पक्ष नहीं है, बहुत सारे पक्ष हैं। उससे पहले हम लोग दोस्तों देख लेते हैं कि अपॉइंटमेंट कैसे होता है, चीफ इलेक्शन कमीशन का जो है अपॉइंटमेंट कैसे होता है। तो चीफ इलेक्शन कमीशन जो है भारतीय संविधान के जो भाग 15 में निर्वाचन आयोग की बात की गई है। निर्वाचन आयोग में जो है आर्टिकल 324 से लेकर 329 तक जो है इलेक्शन कमीशन के बारे में बात की गई है, जिसमें बताया गया है कि प्राइम मिनिस्टर की कमेटी होगी जिसमें जो है चीफ जस्टिस या उस सुप्रीम कोर्ट का कोई जज होगा जो उससे सहयोग लेकर के इलेक्शनcommission का वो करेगा, नियुक्ति करेगा। हालाँकि इसका कोई विधिवत प्रोसीजर नहीं है, कभी-कभी जो है इसको फॉलो किया जाता है, नहीं किया जाता है, जिसमें ज्यादातर रोल जो होता है प्रधानमंत्री का। आर्टिकल 324 जो है वो क्या कहता है कि वह मुख्य निर्वाचन आयुक्त को प्रेसिडेंट द्वारा नियुक्त कराता है, यानी कि नियुक्ति जो है वो प्रेसिडेंट करता है और उसको रिकमेंड करते हैं प्राइम मिनिस्टर की कमेटी होती है। तो ये उसके अलावा भी दो कमीशन होते हैं, इनकी जो टेन्योर सिक्योरिटी होती है, माना जाता है कि ये फ्री एंड फेयर होता है, और यह छह वर्ष के लिए इनकी नियुक्ति होती है, सात या, या इनकी अधिकतम उम्र जो है वो पैंसठ वर्ष ये होती है। और बहुत सारे ऐसे मामले आए हैं जिन मामलों में बार-बार सुप्रीम कोर्ट ने ये दर्शाया है कि सुप्रीम कोर्ट का हस्तक्षेप किया है कई मामलों में। उन मामलों को भी हम लोग डिटेल में देखेंगे कि कौन-कौन से मामले हैं। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन आए हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त को लेकर के या निर्वाचन आयोग को लेकर के, इस पर हम लोग डिटेल देखते हैं दोस्तों। और ये आप समझ लीजिए कि निर्वाचन आयोग जो होता है वह भारत में फ्री और फेयर इलेक्शन, जो कि आम चुनाव होते हैं, विधानसभा चुनाव होते हैं, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, उनमें जो है क्या भागीदार होता है, ठीक है। तो अपॉइंटमेंट को लेकर के जो समस्याएँ थी उनको समाप्त करने का प्रयास किया गया है सुप्रीम कोर्ट द्वारा। अभी देखिए, अभी हमारी जो संसद है वह कौन सा कानून बनाती है या नहीं बनाती है या इसी को आगे बढ़ाती है, इस पर बहुत सारे डिबेट करने की बात है। और ये बड़ा ही कंट्रोवर्शियल मुद्दा रहा है निर्वाचन आयोग को लेकर के कि निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति जो है वो कैसे की जाती है, उसका जो है पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस यूज किया जाता है, ये सारी बातें रही हैं, लगातार होती रही हैं। अब कुछ पांच मेजर डिसीजन हैं जिनके बारे में हम लोग बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के लिए दिया है, उस पर देख लेते हैं दोस्तों कि पहली बात जो है इन्होंने जो है उन्नीस सौ पंचानवे में सुप्रीम कोर्ट ने ये रूलिंग दी थी कि electioncommissionofindia जो है वह एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी की तरह काम करेगा उन्नीस सौ पंचानवे में। ये पहला डिसीजन था जिसके लिए वो कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के रूप में इसको साबित किया था, जो कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के लिए भारत में बाध्य है। दूसरा जो डिसीजन था दोस्तों वह इन्होंने इलेक्शन कमीशन ने ये कहा था कि भाई जो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, जो नेसेसरी स्टेप होंगे, उन सभी को इंश्योर करने के लिए, जो फंक्शनिंग होगी इलेक्शन की, उसको प्रोसेस को सही करने के लिए, डिसीजन मेकिंग के लिए सब कुछ वो स्वतंत्र है। उन्नीस सौ पंचानवे का पहला डिसीजन। दो हज़ार अठारह में दोस्तों वीवीपीएटी आपने देखा था, वेरिफिकेशन के लिए जो है वीवीपीएटी यानी कि voter verification paper audit trail का प्रयोग किया जा गया था ईवीएम मशीनों में। उसके लिए क्योंकि वो डबल वेरिफिकेशन हो, इस पे दो हज़ार अठारह में एक डिसीजन था, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को बाउंड किया था, उसको ट्रांसपेरेंसी और इलेक्ट्रोल जो हमारा इलेक्टोरल प्रोसेस है, चुनाव की जो प्रक्रिया है, उसमें सही से अपनी ड्यूटी निभाने के लिए इलेक्शन कमीशन ये इंश्योर करने के लिए कि वोटर जो है अपने वोट कहां डाल रहे हैं, उसके कंफर्मेशन के लिए जो है दो हज़ार अठारह में एक दूसरा डिसीजन था। तीसरा डिसीजन जो दोस्तों मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लेकर के दो हज़ार उन्नीस में था, सुप्रीम कोर्ट ने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है इन्फोर्स करने के लिए इलेक्शन कमीशन को कहा था, जो इलेक्शन के दौरान जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं, आचार संहिता होती है, उनको लॉ के द्वारा फोर्सफुली लागू किया जाए। कोर्ट ने यह भी कहा था कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वह इसेंशियल है, जिससे कि इंटीग्रिटी और इलेक्टोरल प्रोसेस को जो है इंश्योर किया जा सके। पॉलिटिकल पार्टीज और कैंडिडेट्स को जो है कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करने का भी दिया गया था, वो एथिकल मैनर में पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो फॉलो करें उसको। अब पॉलिटिकल एडवर्टाइजिंग को लेकर के दो हज़ार बीस में एक डिसीजन आया था, सुप्रीम कोर्ट ने दिया था कि उन्होंने क्या डायरेक्ट किया था कि इलेक्शन कमीशन को एक ऐसा मैकेनिज्म बनाना चाहिए जिससे रेगुलेट कर सके पॉलिटिकल एडवर्टाइजमेंट को, विशेषकर जो है सोशल मीडिया को लेकर के। अब इस इलेक्शन को लेकर के दो हज़ार बीस में ये आया था जिसमें रूल और रेगुलेशंस बनाने के लिए पॉलिटिकल पार्टीज पॉलिटिकल एडवर्टीजमेंट कैसे करें, पॉलिटिकल प्रचार प्रसार कैसे करें, इसके लिए दो हज़ार बीस में ये चौथा डिसीजन आया था, सुप्रीम कोर्ट ने दिया था electioncommissionofindia को लेकर के। वहीं दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में कैंपेन एक्सपेंडिचर को लेकर के, कैंपेन एक्सपेंडिचर यानी कि अपने प्रचार में कितना खर्च जो है एक विधानसभा मेंबर कर सकता है, यानी कि वो एमपी या एमएलए कितना पैसा खर्च कर सकता है, उसको लेकर के एक डायरेक्शन जारी किया था कि वो फिक्स किया जाए। हालांकि अब फिक्स होता है चालीस लाख पचहत्तर लाख जो है फिक्स होता है विधानसभा के लिए कितने खर्च कर सकते हैं, हालांकि उसका पालन जो नहीं हो पाता है, क्योंकि सभी पॉलिटिकल पार्टीज अपना हिसाब थोड़ा डिले देती हैं और उसमें कैंपेन एक्सपेंडिचर जो है अलग तरीकों से खर्च किया जाता है। तो ये कुल पांच जो है लैंडमार्क डिसीजन रहे हैं इलेक्शन कमीशन को लेकर के। वहीं जो <clears throat> आज का डिसीजन रहा, विशेषकर जो नियुक्ति को लेकर के है electioncommissionofindia को, उन नियुक्ति के अलावा जिसमें प्रधानमंत्री के अलावा सीजेआई और लीडर ऑफ ऑपोजिशन को शामिल करने की बात की गई, ये बहुत बड़ा डिसीजन है। वहीं कोर्ट ने कुछ और बातें कही हैं जिनको जानना जरूरी है कि इलेक्शन को फ्री एंड फेयर बनाने के लिए जो धन की भूमिका है और राजनीति का अपराधीकरण है, इसमें काफी वृद्धि हुई है। ये कमेंट है जो हमारे जोसेफ जी के, उनके मीडिया के कुछ लोग जो है अपनी जो अमूल्य भूमिका है सरकार को लेकर के, <clears throat> लोकतंत्र को लेकर के, उसको भूल गए हैं और उन्होंने बेशर्मी और पक्षपाती रूप अपना लिया है, जिसमें कहीं ना कहीं ये मीडिया भी पक्षपात कर रही है। एक कानून जो अस्थायी नहीं रह सकता अगर कार्यपालिका की नियुक्तियों में पूर्ण अधिकार नहीं है सभी का। राजनीतिक दलों के पास एक कानून की हमेशा से खोज रही है, तलाश रही है, जिसके माध्यम से सत्ता में पार्टी के पास एक ऐसा सेवा आयोग का माध्यम सत्ता के बने रहने के लिए उनकी जो इच्छा होती है वह कभी पूरी नहीं होती, इसलिए इसका दुरुपयोग हो सकता है। आ, कुछ बातें के चुनाव आयोग को स्वतंत्र होना चाहिए। स्वतंत्र होने का हम दावा नहीं कर सकते, फिर भी अनुचित तरीके का कार्य ये नहीं करेगा। सरकार के प्रति दायित्वों की स्थिति में एक व्यक्ति के मन में कहीं ना कहीं स्वतंत्र रूप से वह कार्य नहीं कर सकता है, इसलिए इसको पूर्ण रूप से फ्री होना चाहिए। वह किसी पॉलिटिकल पार्टी का कंपेनर या दास नहीं होना चाहिए। और आगे सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया कि स्वतंत्रता क्या है। योग्यता जो है वह भय बाध्य नहीं होती है, योग्यता गुणों की ही बात होनी चाहिए। एक ईमानदार व्यक्ति जो है आमतौर पर जो है बिना किसी हिचकिचाहट के, बिना किसी शक्तिशाली लोगों के दबाव में अपना निर्णय लेता है। लोकतंत्र की रक्षा के लिए एक आम आदमी जो है वो इलेक्शन कमीशन की ओर देखता है और इलेक्शन कमीशन को फ्री एंड फेयर होना चाहिए। एक चुनाव आयोग जो कानून के शासन की गारंटी तो नहीं देता है, पर अगर वो चुनाव के शासन की गारंटी नहीं देता है तो ये लोकतंत्र के खिलाफ है और इसमें जो है उसके शक्तियों का इस विशेष स्पेक्ट्रम है, अगर वो उसका सही प्रयोग संवैधानिक तरीके से नहीं करता है तो वह कहीं ना कहीं किसी न किसी राजनीतिक दल का सपोर्ट कर रहा है। गलत साधनों के साथ जो है अगर हम उसका रिजल्ट अगर अच्छा देखते हैं तो ऐसा नहीं है कि साध्य जो है सही हो जाएगा। अगर गलत साध्य के द्वारा सही साध्य साधन के द्वारा इसको प्राप्त किया जाए तो इन्हीं सबको प्रतिबिंबित करते हुए मीडिया कवरेज, अन्य जो है बातों पर चुनाव मशीनरी का दुरुपयोग करके सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बातें कही हैं। कोई भी प्रक्रिया हो, न्यायालय के समक्ष चुनाव प्रक्रिया को सुधार को लेकर के हमेशा प्रश्न उठते रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है, माननीय न्यायाधीश जी का कहना है कि उस पर जो है अवश्य ही विचार किया जाना चाहिए और इस विचार पर हमेशा बहस होनी चाहिए, जिसमें जो है लोकतंत्र जो है लोगों के द्वारा लोगों के लिए लोगों का शासन है और उसी के मुताबिक सरकार को कानून बनाने चाहिए और काम करने चाहिए। नियुक्ति की शक्तियों का दुरुपयोग जो है कभी न कभी किया ही जा सकता है। तो देश भर में बड़े पैमाने पर जो है रिट और पिटिशंस आ रहे थे, राजनीतिक दल और उनके उम्मीदवारों का जो है पूरी तरीके से भाग, भाग्य जो है डिसाइड हमारा इलेक्शन कमीशन करता है। इसलिए वह एक महत्वपूर्ण निर्णय देने वाली बॉडी है और उसके मामले में कौन कोई नियंत्रित न करे, इसके लिए उसको फ्री एंड फेयर होना बहुत जरूरी है। लोकतंत्र तभी प्रकार से पूर्ण हो सकता है जब भी उसकी लोकतंत्र की हम मूल जो है भावना को प्राप्त करेंगे, जब उसे सत्ताधारी दल जो है वह अक्षरशः पालन करे लोकतंत्र के मूल्यों का। हम देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन राज्यों और संसद में जो चुनाव कराते हैं उनमें कर्तव्य और अपने अन्य चीजों का वह निष्पक्ष तरीके से कार्य करे तो यह लोकतंत्र को और मजबूत बनाता है। तो एक पर्याप्त और उदार लोकतंत्र सुप्रीम कोर्ट माननीय न्यायालय न्यायाधीश जी का यह कहना था कि ध्यान में रखना चाहिए, लोकतंत्र जटिल रूप से लोगों की शक्ति से जुड़े, जुड़ा मामला है। अगर हम मत की शक्ति को सबसे ऊपर रखेंगे तो हम लोकतंत्र में सबसे सर्व शक्तिशाली देश के रूप में उभर कर आएंगे। तो ये सारे बातें कही गई सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश द्वारा और ये रहा पूरा विवरण। आशा करता हूं आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको यह लेक्चर पसंद आया हो तो नीचे कमेंट जरूर करें। हमारे विभिन्न प्रोग्राम चल रहे हैं दोस्तों, उन प्रोग्राम से जरूर जुड़ें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मैं dhananjay_singh इन्हीं बातों से आपसे विदा लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।